दोस्तों, लास्ट वीडियो में मैंने आपको बताया था कि ड्रॉप डाउन मेन्यूज कैसे बनाते हैं WordPress की वेबसाइट के ऊपर, और इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि Pages, पोस्ट और Categories कैसे create करते हैं और इसमें डिफरेंसेस क्या-क्या होते हैं। अगर आपने ये जानना है तो ये वीडियो आखिर तक देखते रहिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विपिन और आप देख रहे हैं Aisa Kya Hindi यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस ये वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर मेरा यूट्यूब चैनल अभी तक आपने Subscribe नहीं किया तो प्लीज़ नीचे दिए हुए Subscribe सोशल में इसको जल्दी से Subscribe करें। इसमें मैं computer, internet, Android, Google, social media और टेक्नोलॉजी के बारे में मुफ्त में ट्यूटोरियल डालता रहता हूँ। और ज़्यादा जानकारी के लिए मेरे Blog पर भी जा सकते हैं, Aisa Kya Hindi dot blogspot dot com पे। और मेरी वेबसाइट जो अभी रेडी नहीं हुई आप उस पर भी जा सकते हैं, Aisa Kya Hindi डॉट कॉम। आइए चलते हैं। ये मेरा WordPress का डैशबोर्ड है दोस्तों। इसमें मैं आपको बताऊंगा कि पोस्ट कैसे create करते हैं और Pages क्या होते हैं। और यहाँ पे एडमिन पे Pages, यहाँ पे Pages मैंने लास्ट वीडियोस में आपको बता दिया था कि Pages कैसे create करते हैं। अगर आपको नहीं मालूम तो मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में नीचे दे दूंगा, आप वहां से भी देख सकते हैं। पोस्ट को कैसे create करते हैं, पोस्ट क्या होता है। पोस्ट क्या होता है दोस्तों, जैसे ये होम पेज खुलता है, इसमें जो भी चीज़ आप नहीं डाल रहे हैं, फॉर एग्जांपल कोई Blog है, Blog के ऊपर आप आर्टिकल लिखते हैं, या न्यूज़ चैनल है, न्यूज़ से रिलेटेड वेबसाइट है कोई आपकी, तो वो जो पोस्ट, जो भी आप आर्टिकल डालेंगे वो पोस्ट में आएगा, क्योंकि वो डायनेमिक है, वो चेंजेस होता रहेगा। फॉर एग्जांपल, एग्जांपल के तौर पे मैं इसे सिंपल सा एग्जांपल ले लेता हूँ। यहाँ पे Google tips and tricks लिखा हुआ है, यहाँ पे how to increase Google AdSense earning by blocking low CPC in Hindi. मैंने यहाँ पे अगर क्लिक किया, यहाँ पे क्लिक करने के बाद तो आपको एक पेज पे फेंक देगा जिसका नाम है Google tips and tricks, जो यहाँ पे आपको ग्रीन कलर में दिखाई दे रहा है। तो इसको आप पोस्ट कहते हैं। Pages जो होते हैं वो स्टैटिक्स में आते हैं, जैसे कॉन्टैक्ट पेज होता है, Blog Pages, होम Pages, जो चेंजेस नहीं होते वो Pages में आएंगे। जो स्टैटिक Pages स्टैटिक होते हैं एंड Posts जो होती हैं वो डायनेमिक होती हैं।
और Categories क्या होता है, ये जो आप देख रहे हैं Google tips and tricks, YouTube tips and tricks, ये सारे Categories हैं। ये मैंने Categories बना रखी हैं इसकी। फॉर एग्जांपल अगर आप यहाँ पे क्लिक करेंगे या यहाँ पे क्लिक करेंगे, एंड बाय the way अगर यहाँ पे भी क्लिक करेंगे आप तो डायरेक्ट आप YouTube tips and tricks में जाके खुल जाएगा। तो सारी ये पोस्ट आपको दिखाई देंगी, वो YouTube tips and tricks में जो पोस्ट आएंगी वो ही दिखाई देंगी आपको। तो कैसे create करते हैं मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे पोस्ट में जाना है आपने, पोस्ट पे जाना है, न्यू, न्यू पे क्लिक करना है। न्यू पे मैं कोई भी आर्टिकल ले लेता हूँ, गूगल से मैंने कुछ भी उठाया, हाँ फॉर एग्जांपल कोई Blog से रिलेटेड मैं कुछ भी लिख सकता हूँ। मैं यहाँ पे आ, इस पर क्लिक किया, और सॉरी ये तो और ही कुछ दिखा रहा है। यूट्यूब ले लेता हूँ मैं, यूट्यूब ब्लॉगर, इस पर क्लिक किया मैंने एंड then इस पर क्लिक किया। इस पर क्लिक करने के बाद ये तो चैनल खुल गया, हमें चैनल नहीं चाहिए, मैंने कुछ टेक्स्ट फाइंड करना है तो विकीपीडिया में चलता हूँ मैं। विकीपीडिया में शायद कुछ मिल जाए। विकीपीडिया में मैंने कुछ टेक्स्ट उठा लिया, for example video blog, video blog मैंने टाइटल रख दिया। ये दोस्तों ऐड न्यू पोस्ट, ये टाइटल आएगा यहाँ पे। आप जो टाइटल रखना चाहते हो, टाइटल एक लॉन्ग लाइन में होना चाहिए, बड़ा होना चाहिए, इतना बड़ा रख सकते हो, तकरीबन ज़्यादा नहीं तो 50 टू 60 वर्ड्स में तो एटलीस्ट होना ही चाहिए। तो यहाँ पे मैं कुछ भी लिख देता हूँ आपको सिर्फ दिखाने के लिए, aisa kya hindi, सिर्फ ये लिख दिया मैंने। एंड then अभी आपने कुछ नहीं करना दोस्तों, ये जो वो यहाँ पे Categories बनाई हुई हैं इसको आपने क्लिक करना है। अगर आपने क्लिक नहीं किया तो ये किसी भी Categories में नहीं जाएगा, ना ही ये गूगल टिप्स एंड ट्रिक्स में जाएगा, ना ही यूट्यूब, ना ही Facebook, ना ही WordPress, ना ही एंड्रॉयड, ना ही ब्लॉगर, ना ही aisa kya hindi जो हमने बनाया था लास्ट वीडियोस में।
तो हमने यहाँ पे कुछ ना कुछ चेक कर देना है। यहाँ पे चेक करेंगे तो गूगल टिप्स एंड ट्रिक्स में चला जाएगा ऑटोमेटिकली ये वाला Blog, वीडियो Blog. अगर मैं यूट्यूब पे क्लिक करूँगा तो यूट्यूब में चला जाएगा, अगर मैं दोनों पे क्लिक कर दूंगा दोनों में चला जाएगा। अगर आपने Categories नहीं बनानी है तो यहाँ पे ऐड न्यू पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में लिख देंगे और आपकी Categories एक नई तैयार हो जाएगी। अगर आप यहाँ पे चेक नहीं करेंगे तो अन Categories में चला जाएगा ऑटोमेटिकली। और इसको मैं यहाँ पे सेव पब्लिश कर देता हूँ सिर्फ आपको दिखाने के लिए। यहाँ पे जैसे ही मैंने पब्लिश किया तो अपनी वेबसाइट पे गया और इसमें मैंने रिफ्रेश कर दिया एक बार। रिफ्रेश करने के बाद यहाँ पे आप क्या देख रहे हैं, मैं यहाँ पे होम पेज पे गया। होम पेज पे जाने के बाद हमने कहाँ पे डाला था ये वाला blog, YouTube tips and tricks में। देखिए automatically YouTube tips and tricks में आ गया है। वीडियो Blog लिखा हुआ आ गया। हमने क्या लिखा था यहाँ पे, वीडियो Blog, और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन में जो आप लिखना चाहे वो लिख सकते हैं। मैंने दो, दो चार वर्ड लिखे थे, aisa kya hindi, तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली टिप्स एंड ट्रिक्स में आ गया। इस तरह से आप अपने Pages भी create कर सकते हैं दोस्तों, अपने Posts भी create कर सकते हैं और Categories भी बना सकते हैं। और नेक्स्ट वीडियोस में मैं आपको बताऊंगा कि आप, अ, ये फॉलो बटन कैसे लेके आ सकते हैं। अगर आपने जानना है तो मेरी नेक्स्ट वीडियोस देखना ना भूलें। आप जैसे देख रहे हैं ये Twitter, Google Plus, Facebook, जो भी फॉलो बटन है ये कैसे create करते हैं ये मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। I hope दोस्तों ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ लाइक करें, Share करें और Subscribe करें। Thank you for watching.